Hello students, good morning. आज आप मेरे साथ अपने इस क्लास में वीडियो में क्या करने जा रहे हो? Lesson seven, places in our neighbourhood. तो स्टूडेंट्स, हमने यहाँ पे नेबरहुड्स के कौन कौन से प्लेसेस देखे थे? Police station, bank, hospitals, shops and market, post office, then fire station. अब बच्चों आज हम करेंगे पेज नंबर फोर ज़ीरो फोर्टी का और four one forty, one forty and forty one की टिक द करेक्ट आंसर्स। तो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। टिक द करेक्ट आंसर हमको बुक में ही करने हैं। Fill in the blanks, match the following columns and question answer हम फेयर नोटबुक में करेंगे, but tick the correct answer हम अपनी बुक में करेंगे। तो स्टूडेंट्स करते हैं। अब bank is a place, option one A, where we play, where we keep our money. तो कौन सा ऑप्शन राइट है आपका? बैंक वो जगह है जहाँ पे आप खेलते हो या जहाँ पर आप अपनी मनी रखते हो, मनी डिपॉजिट करते हो या, तो आंसर क्या है? Where we keep our money, अपनी मनी रखते हैं। तो नंबर बी राइट आंसर है। A bank is a place where we keep our money. इसके बाद सेकंड वाला है, there is a letter box in a post office. A है पोस्ट ऑफिस, बी है बैंक, सी है पुलिस स्टेशन। तो बच्चों हम लोग ने लेटर बॉक्स वाला पढ़ा था ना कि we have a post office in our neighbourhood, there is a letter box in the post office, पढ़ा था ना बच्चों। तो फिर आंसर क्या होगा? Post office. There is a letter box in a post office. Last and number three क्या है हमारा स्टूडेंट्स? क्या है? We buy things from a market, hospital या फायर स्टेशन। तो बच्चों मार्केट में हम लोग क्या करते हैं? We need fruits and vegetables, milk, egg, many other things every day we buy these things. Market he right answer है। हॉस्पिटल होता तो बेटा हॉस्पिटल्स में क्या होता? We go to क्ली we go to our hospital when we are not well. जब हम लोग नहीं ठीक होते, वेल नहीं होते हैं, तो हम कहाँ जाते हैं? हॉस्पिटल। और फायर स्टेशन का क्या होता तो बच्चों क्या होता है कि in there is a fire on in the neighbourhood, they come to red fire engine to put out the fire. ठीक है स्टूडेंट, तो हमारे ये क्या हो गए? Three tick the correct answer हो गए। एक बार आप मेरे साथ फिर से कर लीजिए, अगर किसी का रह गया तो वो मेरे साथ ये वीडियो वॉच करे और इसको कंप्लीट करे। A bank is a place where we keep our money. Number two, there is a letter box in a post office.
Number three, we buy things from a market. अगर हमें कोई चीज़ खरीदनी होती है तो हम कहाँ जाते हैं? मार्केट में। इसके बाद स्टूडेंट्स आपका आज का असाइनमेंट क्या है? आपको आज अपने असाइनमेंट में क्या करना है? यस, ये टिक द करेक्ट आंसर्स करने हैं और इस पेज में फोर वन फोर्टी वन में आपको फिल इन द ब्लैंक्स दिए हुए हैं। इन फिल इन द ब्लैंक्स को आप करोगे, बट अभी नहीं करोगे, आप इसको फाइंड आउट करके रखोगे। जैसे dash work in police station, तो इसमें कुछ आपको बॉक्स बना हुआ है, उसमें आपको एफ आई बी कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, उनको यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। तो हमारे पुलिस स्टेशन में कौन वर्क करता है आपको मालूम है। We go to a dash when we fall sick. जब हम बीमार होते हैं तो हम कहाँ जाते हैं बच्चों? क्लिनिक या हॉस्पिटल में। Many shops together make a, बहुत सारी शॉप्स मिल के क्या बनाती हैं? ये इस मार्केट बनाती हैं, बाज़ार हो जाता है, बहुत सारी शॉप्स होती हैं वहाँ, हम लोग उसको बाज़ार कहने लगते हैं। कभी हम लोग बोलते हैं ये चूड़ियों का बाज़ार है, कभी ये किसी चीज़ का कपड़ों का बाज़ार है, ये शूज़ की मार्केट है, ऐसे हम लोग बोलते हैं ना, वो बाज़ार हो जाता है। बहुत सारी मार्केट्स मिलके एक, बहुत सारी शॉप्स मिलके एक मार्केट बनाती है। We drop dash in letter box. We drop, हम लोग क्या करते हैं, अपने लेटर्स क्या करते हैं, कहाँ दे डालते हैं? लेटर बॉक्स में डालते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। अपने we drop our letters in a letter box. तो स्टूडेंट्स आज हमारा ये क्या हो गया, आज हम टिक द करेक्ट आंसर करेंगे। आज हमने डिस्कस किए फिल इन द ब्लैंक्स, तो कल हम अपने इस लेसन में फिर वीडियो में फिल इन द ब्लैंक्स करेंगे, मैच द फॉलोइंग कॉलम्स करेंगे। तो आज हमारा ये चैप्टर यहीं पे फिनिश नहीं हो रहा है, बट इसकी एक्सरसाइज ए फिनिश हो रही है। इसकी एक बार समरी देख लीजिए। Every neighbourhood has a police station. We can deposit and withdraw our money from a bank. Doctor and nurses work in a hospital. All important things of daily use are available at the market. तो स्टूडेंट्स आपने ये वर्क कर लिया, दिस इज योर असाइनमेंट है ये tick the correct answer. Okay students.